Hello students, welcome to our channel. तो आज हम बात करने वाले हैं एनसीईआरटी के एग्जाम्पलर क्वेश्चंस की, और आज हम क्वेश्चन लेने वाले हैं एटम्स चैप्टर से। ये वीडियो सबके लिए इंपॉर्टेंट है। आप NEET की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप जेईई मेंस की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप सिर्फ Boards के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, आप सबके लिए यूजफुल है, क्योंकि आपको पता है कि जो Boards के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए तो यूजफुल है ही, लेकिन कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हुआ वो एनसीईआरटी पे ही बेस्ड होता है। तो अब हम चलिए देखते हैं कि कौन से क्वेश्चंस हैं, ओके, एंड then हम उनके सॉल्यूशंस देखेंगे जो कि एग्जाम्पलर सेक्शन में दिए हुए हैं। यहां पर हम सिर्फ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की बात करने वाले हैं। तो आगे बढ़ते हैं। तो, अ, यहाँ पर बस मैं आपको एक छोटी सी, अ, बात बताना चाहूँगा कि अगर आप अपनी neet preparation के लिए बहुत डेस्परेट हैं और आपको सपोर्ट की ज़रूरत है, जो डेफिनेटली सबको चाहिए होता है, तो यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप हमारे प्लस कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करते समय आप इस कोड को रेफर कर सकते हैं ANAND, और इससे क्या होगा कि आपकी जो भी फीस है उसमें आपको कंसिडरेबल डिस्काउंट मिल जाएगा। तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। और अगर आपको कोई क्वेरी है तो आप डायरेक्टली इस नंबर पर कॉल भी कर सकते हैं। तो ये थी प्लस कोर्स के बारे में हमारी बात। और आगे मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि जितने भी हमारे यूट्यूब पे वीडियोस हैं उन, अ, लेक्चर्स के PDF, mind maps, formula sheet, information जो कुछ भी है वो आपको इस Telegram Channel पर मिल जाएगा, तो ये भी आप देख सकते हैं। और इसके अलावा अगर आपको कोई एडिशनल इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप W W W dot Anand Mani dot com पे विजिट कर सकते हैं। तो चलिए फिर हम देखते हैं उन क्वेश्चंस को। तो चलिए फिर हम आगे बढ़ते हैं और उन क्वेश्चंस को देखते हैं जिसके लिए आज हम इस वीडियो पर आए हैं। तो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन जो दिया हुआ है वो है taking the Bohr radius as A naught equals to 53 picometre, ठीक है, ये आपका बोर रेडियस की वैल्यू दी हुई है। The radius of L I plus plus ion, ठीक है, L I plus two ion की बात हो रही है, in its ground state on the basis of Bohr's model will be about. तो बोर्स मॉडल हमें पता है कि वो किस तरीके के आयंस के ऊपर हमारे लिए वैलिड है।
और हमें पता है कि वो हाइड्रोजन लाइक होना चाहिए। तो Li plus two यहाँ पर हमारे पास एक हाइड्रोजन लाइक है, तो इसीलिए, आ, इस सिस्टम में हम क्या देख रहे हैं कि यहाँ पर हमें बोर्स मॉडल यूज करके क्या निकालना है, बोर रेडियस निकालना है ग्राउंड स्टेट का। तो सबसे पहले अगर हम फॉर्मूला याद करें कि फॉर्मूला क्या था रेडियस निकालने का, तो याद करिए कि वो कुछ इस तरीके से हम लिखते थे, R N equals to A naught into N square by Z, ये फॉर्मूला हम लिखते थे। अब जब हम लिथियम प्लस टू की बात कर रहे हैं तो Z की वैल्यू बताइए क्या हो गया। Z की वैल्यू आप देखें तो Z की वैल्यू हम लिख सकते हैं लिथियम के लिए 3, और ग्राउंड स्टेट का निकालना है तो n की वैल्यू कितनी हो जाएगी, n की वैल्यू हो जाएगी 1, और a not क्या है, a not Bohr radius है जो कि ऑलरेडी दिया हुआ है, ठीक है, ये कांस्टेंट होता है। तो अब हम इन सारी वैल्यूज को इस फॉर्मूले में पुट कर सकते हैं। तो यहां पर हम लिखेंगे a not की जगह 53 पिकोमीटर इंटू एन स्क्वायर जिसकी वैल्यू 1 हो गई, divided by z which is equal to 3। तो यहाँ क्वेश्चन में पूछा है will be about, यानी अप्रोक्सीमेट वैल्यू चाहिए। तो हालांकि डेसिमल्स में आंसर आएगा, लेकिन अगर हम अप्रोक्सीमेट इसका आंसर देना चाहें तो this will be approximately equal to 18 picometre. I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। तो कौन सा आंसर हो जाएगा बच्चों, C option will be correct. चलिए अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में हम देख रहे हैं कि दिया हुआ है the binding energy of a hydrogen atom considering an electron moving around a fixed nuclei is given by this expression. ठीक है, तो इसमें कह रहा है कि न्यूक्लियस को फिक्स मानकर उसके अराउंड इलेक्ट्रॉन घूमता हुआ हम मानते हैं हाइड्रोजन एटम में, और उसके बेसिस पे हम बाइंडिंग एनर्जी इस एक्सप्रेशन के द्वारा निकाल पाते हैं। अब ये कह रहा है कि if one decides to work in a frame of reference where the electron is at rest, the proton would be moving around it. अब कह रहा है कि इलेक्ट्रॉन के ऊपर कोई बैठ जाए तो इलेक्ट्रॉन रेस्ट पे लगेगा, यानी इलेक्ट्रॉन के फ्रेम ऑफ रेफरेंस में क्या होगा, प्रोटॉन उसके अराउंड घूमेगा। ठीक है, तो अगर इलेक्ट्रॉन के अराउंड प्रोटॉन घूमता हुआ दिख रहा है तो क्या हम बाइंडिंग एनर्जी इस एक्सप्रेशन से लिख सकते हैं? तो यहां पर एक और आपके लिए ध्यान देने वाली बात है कि यहां ये देखिए कि ऊपर वाले एक्सप्रेशन में जहां हम बाइंडिंग एनर्जी लिख रहे हैं वहां ये m जो है मास ऑफ इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, और जब हमने प्रोटॉन को इलेक्ट्रॉन के अराउंड घूमते हुए देखा है तब m जो है क्या बन गया है, मास ऑफ प्रोटॉन बन गया है, कैपिटल M से डिनोट कर रहे हैं। तो कह रहा है कि जैसे ऊपर वाले के लिए लिखा वैसे नीचे वाले के लिए भी लिख सकते हैं, लेकिन फिर लास्ट में कह रहा है कि this last expression is not correct, कह रहा है ये सही नहीं है, because क्योंकि वो रीजन आपको ढूंढना है कि ये क्यों ठीक नहीं है। तो चलिए ऑप्शंस को पढ़ते हैं। पहला ऑप्शन है N would not be integral. नहीं, ऐसा क्यों? मैं जिस तरीके से ऊपर वाले एक्सप्रेशन में एन को वन टू थ्री लेता हूं, यहां भी ले सकता हूं, क्या दिक्कत है? तो ये रीजन ठीक नहीं लग रहा। Bohr quantization applies only to electron, second option में कह रहा है। तो, अ, ये कह रहा है कि बोर क्वांटाइजेशन इलेक्ट्रॉन के लिए ही है, नहीं, ये भी रीजन नहीं है। तीसरा कह रहा है कि the frame in which the electron is at rest is not inertial. तो कह रहा है कि जो इलेक्ट्रॉन का फ्रेम ऑफ रेफरेंस है, यानी जब हम इलेक्ट्रॉन के रेस्पेक्ट में प्रोटॉन को देख रहे हैं, वो इनर्शियल नहीं है, नॉन इनर्शियल है। क्या ये बात सही है? हाँ, ये बात तो सही है, क्योंकि जब हम न्यूक्लियस के रेफरेंस में देख रहे थे तो न्यूक्लियस कहां था? रेस्ट पर था, और इलेक्ट्रॉन उसके अराउंड घूम रहा था। अब यहां पर क्या हो रहा है, जब आप इलेक्ट्रॉन के रेस्पेक्ट में देख रहे हैं तो क्या हो रहा है? इलेक्ट्रॉन के रेस्पेक्ट में देखने में इलेक्ट्रॉन तो सर्कुलर मोशन कर रहा है, सर्कुलर मोशन यानी एक्सेलरेटेड मोशन में है, तो इसीलिए क्या हो गया, वो non inertial frame of reference हो गया। तो ये प्राइम कारण है, ठीक है, इन सभी ऑप्शंस में कि इलेक्ट्रॉन नॉन इनर्शियल होने के कारण ये एक्सप्रेशन हम डायरेक्टली यहां पर एप्लीकेट नहीं कर सकते कि उसके अराउंड वो घूम रहा था तो इसके अराउंड ये घूम रहा है तो ये लिख सकते हैं। नहीं, न्यूक्लियस तो रेस्ट पर था, लेकिन इलेक्ट्रॉन क्या रेस्ट पर है? नहीं, वो तो नॉन इनर्शियल फ्रेम है। तो इसीलिए ऑप्शन सी जो है इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the simple Bohr model can not be directly applied to calculate the energy levels of an atom with many electrons. तो कह रहा है कि जो बोर मॉडल है वो अप्लाई नहीं किया जा सकता, ठीक है, can not be directly applied to calculate the energy levels of an atom with many electrons. बहुत सारे इलेक्ट्रॉन हो जाए तो नहीं हो सकता बोर मॉडल अप्लाई। ऐसा क्यों? दिस इज बिकॉज, उसका कारण पूछ रहा है। सबसे पहले तो आप देख लीजिए कि बोर मॉडल में कौन सा एजम्पशन है जिसको अज्यूम करके हम बोर के सभी पोस्टुलेट्स को, फॉर्मूले को लगा सकते हैं, ठीक है। तो बोर के जितने भी फॉर्मूले हमने एनर्जी के लिए, मोमेंटम के लिए जितने भी हमने पढ़े हैं वो किस कंडीशन में लगा सकते हैं, चलिए देखते हैं। तो वो इस कंडीशन में लगा सकते हैं कि बीच में एक पॉजिटिवली चार्ज न्यूक्लियस है और इसके अराउंड एक इलेक्ट्रॉन जो है घूम रहा है, ठीक है। इसी सिचुएशन के लिए लगा सकते हैं। इस बात को बहुत अच्छे से आप ध्यान में रखिए क्योंकि इसी कॉन्सेप्ट पे बेस्ड बहुत सारे क्वेश्चन हैं आज की डेट में।
अभी इस वीडियो में बहुत सारे क्वेश्चंस हम इसी कॉन्सेप्ट पे देखने वाले हैं, तो ये कॉन्सेप्ट आप बिल्कुल आप अपने दिमाग में बिठा लीजिए कि न्यूक्लियस बीच में पॉजिटिव चार्ज है और उसके अराउंड एक इलेक्ट्रॉन है जो घूम रहा है, इसी पे बोर मॉडल अप्लाई होता है। बीच में कितना पॉजिटिव चार्ज है इससे मैटर नहीं करता, वो बीच में प्लस वन भी हो सकता है, प्लस टू भी हो सकता है, प्लस थ्री भी हो सकता है, कितना भी चार्ज हो सकता है, लेकिन बाहर एक ही इलेक्ट्रॉन होना चाहिए। तो चलिए देखते हैं कि बहुत सारे इलेक्ट्रॉन हो जाए तो क्या प्रॉब्लम है, क्यों वैलिड नहीं है, चलिए देखते हैं। तो पहला ऑप्शन कह रहा है of the electrons not being subjected to a central force. कह रहा है कि अब इलेक्ट्रॉन्स पे ना सेंट्रल फोर्स नहीं लगेगी। क्यों नहीं लगेगी भाई? मान लो कि मैंने यहां पर, हाँ मैंने यहां पर लेट अस से कि एक और इलेक्ट्रॉन को ले लिया, ठीक है, अब एक और इलेक्ट्रॉन को ले लिया, लेकिन अभी भी जो पहला वाला था उस पर सेंट्रल फोर्स तो लग ही रहा है सेंटर की तरफ न्यूक्लियस के द्वारा, तो ये तो गलत बात है, ये तो रीजन नहीं है। Of the electrons colliding with each other, electron collide करने लगेंगे नहीं। अगर किसी एटम के पास मल्टीपल इलेक्ट्रॉन है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो कोलाइड कर रहे हैं। तीसरा है स्क्रीनिंग इफेक्ट्स। अच्छा, स्क्रीनिंग इफेक्ट्स क्या था भाई? तो आप देखिए कि मान लीजिए कि मैं जो है पहले वाले इलेक्ट्रॉन की बात कर रहा हूं, ठीक है, मान लीजिए कि मैं पहले वाले की बात कर रहा हूं इसकी, तो इस वाले इलेक्ट्रॉन की अगर मैं बात करूं, यहां फिर से मैं बना देता हूं, यह है पॉजिटिव न्यूक्लियस और ये है इलेक्ट्रॉन। तो इसके ऊपर जब ये इलेक्ट्रॉन अकेला था तो इस तरीके से फोर्स लग रहा था, ठीक है, सेंटर की तरफ न्यूक्लियस के द्वारा। अब क्या हुआ, अगर मान लीजिए मैंने एक और इलेक्ट्रॉन ले लिया, तो अब ये वाला इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, ये इसको रिपेल करेगा, इन दोनों का आपस में रिपल्शन फोर्स लगने लगेगा। तो अब ये जो इलेक्ट्रॉन जिसकी बात हम कर रहे हैं उसके ऊपर एक न्यूक्लियस के द्वारा तो फोर्स लगाया ही जा रहा है, अब ये बगल वाला इलेक्ट्रॉन भी उसके ऊपर फोर्स लगा रहा है। तो इसी को कहते हैं स्क्रीनिंग इफेक्ट कि अब जो है क्या होगा, वो फोर्स चेंज हो जाएगा, वो अल्टर हो जाएगा, पहले जैसे लग रहा था वो वैसे नहीं लगेगा। तो इसीलिए हम क्या कह सकते हैं कि ये तीसरा ऑप्शन हमारे लिए करेक्ट है, स्क्रीनिंग इफेक्ट। इसी को हम स्क्रीनिंग इफेक्ट बोलते हैं कि अगर बहुत सारे इलेक्ट्रॉन आ जाएं तो उसको हम क्या बोलेंगे, स्क्रीनिंग इफेक्ट। और वो क्या होता है यहां पर मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो इसी कारण से हम बोर मॉडल में एक से ज्यादा इलेक्ट्रॉन को नहीं लेते हैं। अब चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, for the ground state the electron in the hydrogen atom has an angular momentum of h over 2 pi, ground state में।
तो ये एच क्रॉस का मतलब आई होप आपको पता होगा, एच क्रॉस जब हम लिखते हैं तो उसका मतलब होता है एच ओवर टू पाई। तो एंगुलर मोमेंटम बोर ने बताया था कि किसी भी एनएच स्टेट में आप एनएच ओवर टू पाई लिख सकते हैं। तो ग्राउंड स्टेट में क्या करना पड़ेगा, n equal to one put करेंगे और इसीलिए फिर क्या हो जाएगा, h over two pi answer आ जाएगा ग्राउंड स्टेट में। अब कह रहा है कि according to the simple Bohr model angular momentum is a vector and hence there will be infinitely many orbits with the vector pointing in all directions. तो कह रहा है कि इलेक्ट्रॉन, अ, जिस ऑर्बिट में घूम रहा है ऐसे बहुत सारे ऑर्बिट होंगे, बहुत सारे ऑर्बिट होंगे तो बहुत सारे इलेक्ट्रॉन होंगे, हो सकते हैं, और इसीलिए बहुत सारे एंगुलर मोमेंटम होंगे। ओके, तो फिर क्या कह रहा है, many orbits with the vector pointing in all possible directions, her possible direction में पॉइंट कर देंगे। तो कह रहा है कि मान लीजिए कि कोई एंगुलर मोमेंटम है जो कि इस डायरेक्शन में है, तो कोई एंगुलर मोमेंटम होगा जो इस डायरेक्शन में होगा, कोई इस डायरेक्शन में है तो कोई इस डायरेक्शन में होगा, ठीक है। तो कह रहा है कि इस तरीके से तो हर पॉसिबल डायरेक्शन में एंगुलर मोमेंटम आ जाएगा, लेकिन ऐसा ट्रू नहीं है। क्यों नहीं ट्रू है, चलिए रीजंस देखते हैं। Because Bohr model gives incorrect values of angular momentum. जो बोर मॉडल है वो इनकरेक्ट वैल्यूज देता है। क्या ये बात सही है? देखिए ये जो एक्सप्रेशन हम देख रहे हैं N H over two pi, okay, इस एक्सप्रेशन में आप देखिए कि ये सिर्फ जो है ना मैग्नीट्यूड ऑफ एंगुलर मोमेंटम दे रहा है, ओके। तो जब मैग्नीट्यूड ऑफ एंगुलर मोमेंटम सिर्फ दे रहा है, लेकिन एंगुलर मोमेंटम तो वेक्टर क्वांटिटी है, डायरेक्शन के बारे में नहीं बता रहा है। तो इसीलिए हम कहते हैं कि बोर मॉडल में ना जो एंगुलर मोमेंटम हम निकाल रहे हैं वो जो है, जो एंगुलर मोमेंटम पूरा जब किसी को हमको बताना होगा तो मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन दोनों बताना होगा, जो कि बोर मॉडल नहीं बता रहा है। तो इसीलिए हम क्या कह सकते हैं कि Bohr model gives incorrect values of angular momentum, ये सही रीजन है। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ए। तो यहां पर हमारे चार क्वेश्चन खत्म होते हैं। अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो फिफ्थ क्वेश्चन में कह रहा है कि O2 molecule consists of two oxygen atoms. हाँ बिल्कुल मालूम है। In the molecule nuclear force between the nuclei of the two atoms, जो दोनों न्यूक्लियाई हैं O2 molecule के, ओके, दो ऑक्सीजन एटम्स हैं, दो न्यूक्लियाई हैं, उन दोनों के बीच का nuclear force, okay, in the molecule nuclear force between the nuclei of the two atoms.
दोनों एटम के न्यूक्लियाई के बीच के न्यूक्लियर फोर्स की बात हो रही है। लेकिन एक चीज हमें सोचना चाहिए कि जो न्यूक्लियर फोर्स है, ओके, न्यूक्लियर फोर्स कब लगता है? जब किसी भी दो, अ, बहुत ही, अ, जो भी न्यूक्लियॉन्स हैं, ओके, जो भी न्यूक्लियॉन्स हैं, चाहे न्यूट्रॉन्स हो, प्रोटॉन्स हो, ओके, उन दोनों के बीच की दूरी is of the order ten to the power minus fifteen metre, ठीक है। अगर दूरी इस ऑर्डर की होगी तो ही न्यूक्लियर फोर्स लगेगा, और वो कहां पर होती है? वो न्यूक्लियस के अंदर होती है। अब यहां क्या कह रहा है कि दो न्यूक्लियाई के बीच का न्यूक्लियर फोर्स, लेकिन दो न्यूक्लियाई के बीच की दूरी इस ऑर्डर की तो नहीं होगी, तो इसका मतलब है कि दो न्यूक्लियाई के बीच में न्यूक्लियर फोर्स की हमें बात ही नहीं करनी चाहिए, क्योंकि वो एग्जिस्ट ही नहीं करेगा, ओके, क्योंकि वो एग्जिस्ट करता है इस दूरी के ऊपर, ten to the power minus fifteen metre के ऑर्डर की दूरी होगी तो वो एग्जिस्ट करेगा। तो चलिए आगे देखते हैं ऑप्शंस में क्या लिखा हुआ है। Is not important because nuclear forces are short range. पहला ऑप्शन ही दे रहा है कि न्यूक्लियर फोर्स जो है इज नॉट इंपॉर्टेंट, जरूरी नहीं है, because nuclear forces are short range. Nuclear forces short range होते हैं, इसीलिए दो न्यूक्लियाई के बीच में न्यूक्लियर फोर्स जरूरी नहीं है। हाँ बिल्कुल सही बात है, तो इसीलिए हम यहीं पर टिक कर देंगे कि हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या है, ए। ओके, बाकी ऑप्शंस भी आप पढ़ सकते हैं। Is as important as electrostatic force for binding the two atoms, नहीं, एग्जिस्ट ही नहीं करता है, तो फिर कैसे इंपॉर्टेंट होगा? Cancels the repulsive electrostatic force between the nuclei, नहीं, एग्जिस्ट ही नहीं करता है। Is not important because oxygen nucleus have equal number of neutrons and protons, नहीं, इस ऑप्शन से भी कोई लेना देना नहीं है न्यूक्लियर फोर्स। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। तो यहां पर पूछा गया है two H atoms in the ground state collide inelastically. दो हाइड्रोजन एटम है, इनइलास्टिकली कोलाइड करें, मतलब क्या हुआ, दोनों आपस में चिपक गए। The maximum amount by which their combined kinetic energy is reduced is, maximum कितनी काइनेटिक एनर्जी उनकी कम हो सकती है? तो आपको पता है कि ये ग्राउंड स्टेट मान लीजिए, ओके, या फिर मैं इसको यहां लिख देता हूं, इसको आप ग्राउंड स्टेट मान लीजिए, इसको फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट मान लीजिए, इसको सेकंड एक्साइटेड स्टेट मान लीजिए। तो सबसे ज्यादा गैप कहां पर होता है बताइए? यहां पर होता है, ग्राउंड स्टेट और फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट के बीच।
तो जो मैक्सिमम लॉस हो सकता है, ओके, वो कहां पर हो सकता है? इसी ट्रांजिशन में हो सकता है। और हाइड्रोजन एटम के लिए गैप कितना होता है हमको याद होना चाहिए, दिस इज 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो इसीलिए स्ट्रेट अवे हम आंसर बोल देंगे क्या कि मैक्सिमम अमाउंट जिससे काइनेटिक एनर्जी घट सकती है वो तब होगा जब वो एनर्जी होगी किसके बराबर, 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ओके, तो दो में से एक हाइड्रोजन एटम क्या होगा, वो ग्राउंड स्टेट से फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में चला जाएगा और उसी केस में मैक्सिमम लॉस होगा। ओके, तो आगे बढ़ते हैं question number 7। A set of atoms in an excited state decays. ठीक है, सेट ऑफ एटम्स है, मान लीजिए 5, 10, 15 कितने भी हमारे पास एटम है, एक्साइटेड स्टेट में गए और फिर वहां से उनको डीके होने के लिए छोड़ दिया गया। तो क्या कह रहा है ऑप्शंस में, क्या क्या दिया हुआ है, in general to any of the states with lower energy. तो जब वो डीके होगा तो वो इन जनरल किसी भी लोअर एनर्जी पे डीके हो सकता है। क्या ये बात सही है? हाँ बिल्कुल सही है। मान लीजिए कि हमारे पास ऐसे एटम्स हैं, atom number 1, atom number 2, atom number 3, ये गया फिफ्थ एक्साइटेड स्टेट पे, ये गया सिक्स्थ एक्साइटेड स्टेट पे, ये गया लेट अस से नाइन्थ एक्साइटेड स्टेट पे, रैंडम कहीं भी जा सकता है, क्योंकि एक एटम कितनी एनर्जी, अ, एब्जॉर्ब करेगा ये प्रोबेबिलिटी बेसिस पे है। इसको हम डेफिनेट नहीं बता सकते कि कितने एटम किस एक्साइटेड स्टेट में जाएंगे, तो ये सब प्रोबेबिलिटी के ऊपर है। तो हमने रैंडमली कुछ नंबर्स ले लिए, fifth excited state, sixth and ninth excited state. तो यहां पर जाके मान लीजिए कि ये एटम्स जो है डीके हो रहे हैं, तो अब जब डीके होंगे तो किसी भी एक्साइटेड स्टेट पे हो सक, किसी भी, अ, स्टेट पे हो सकते हैं जो लोअर, अ, स्टेट है, लोअर एनर्जी स्टेट है, किसी भी लोअर एनर्जी स्टेट पे आ सकते हैं। फिफ्थ पे है तो फोर्थ पे भी आ सकता है, थर्ड पे भी आ सकता है, सेकंड पे भी आ सकता है, फर्स्ट पे भी आ सकता है। सिमिलरली जो सिक्स्थ पे है वो फिफ्थ पे भी जा सकता है, फोर्थ पे भी जा सकता है, थर्ड पे भी जा सकता है। ओके, जो नाइन्थ पे है वो एट्थ पे भी जा सकता है, सेवेंथ पे भी जा सकता है, एंड सो ऑन। तो किसी भी लोअर स्टेट पे जा सकता है। तो लकीली क्या हुआ कि हमें जो पहला ऑप्शन मिला यही ऑप्शन करेक्ट है। ओके, क्योंकि ये कह रहा है कि किसी भी लोअर एनर्जी स्टेट पे जा सकता है। हाँ सही बात है, ये ऑप्शन करेक्ट है। बाकी ऑप्शन भी चाहे तो हम पढ़ सकते हैं। Into a lower state only when excited by an external electric field. कह रहा है कि जब एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड लगाओगे तभी लोअर एनर्जी स्टेट पे आएगा। नहीं, ऐसा कोई जरूरी नहीं है भाई। जो ऊपर वाले एक्साइटेड स्टेट पर गया है, हायर एनर्जी स्टेट पे गया है, वो किसी भी लोअर एनर्जी स्टेट पे आ सकता है, उसके लिए इलेक्ट्रिक फील्ड की जरूरत नहीं है।
फिर क्या कह रहा है सी ऑप्शन में, all together simultaneously into a lower state. कह रहा है कि ऑल टुगेदर साइमल्टेनियसली सारे एटम एक साथ लोअर स्टेट में आ जाएंगे। नहीं, मैंने आपको बताया कि प्रोबेबिलिटी बेसिस पे एब्जॉर्ब करके हायर एनर्जी स्टेट पे जाएंगे और लोअर एनर्जी स्टेट पे भी रैंडमली आएंगे, उसको हम प्रेडिक्ट नहीं कर सकते कि सारे एक साथ ही होने चाहिए। लास्ट ऑप्शन कह रहा है to emit photons only when they collide. कह रहा है कि कोलाइड करेंगे तो ही फोटॉन्स एमिट करेंगे। नहीं, हमें पता है कि जब इलेक्ट्रॉन को किसी लोअर एनर्जी स्टेट से हायर एनर्जी स्टेट पे जाना होता है तो फोटोन एब्जॉर्ब करता है, और जब ऊपर से नीचे आता है तो फोटोन एमिट कर देता है, उसके लिए कोलिजन की जरूरत नहीं है। ठीक है, तो इसके बाद जो क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर 7 के बाद, वो होंगे मल्टीपल करेक्ट क्वेश्चंस। तो पहला मल्टीपल करेक्ट क्वेश्चन देखते हैं, दिस इज क्वेश्चन नंबर 8। तो यहां पर कह रहा है an ionized H molecule consist of an electron and 2 protons. कुछ स्पेशल हमारे पास एच मॉलिक्यूल है, उसमें क्या हो रहा है कि एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, और दो प्रोटॉन है। ऐसे मान लीजिए कि ये पहला प्रोटॉन, ये दूसरा प्रोटॉन और ये मान लीजिए कि इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, ये। अब यहां पर कह रहा है कि the protons are separated by a small distance of the order of the angstrom, ten to the power minus ten metre approximate इनके बीच की दूरी दी हुई है, ठीक है। तो अब देखिए ये ten to the power minus ten metre बहुत इंटेलिजेंटली इसने सेलेक्ट किया है, क्योंकि अगर बहुत कम कर देगा ten to the power minus fifteen के आसपास कर देगा तो न्यूक्लियर फोर्स लग जाएंगे, प्रोटॉन प्रोटॉन के बीच में न्यूक्लियर फोर्स लग जाएगा, तो इसीलिए इसने ten to the power minus ten लिया हुआ है। अब चलिए देखते हैं क्वेश्चन में क्या कह रहा है। The protons are separated by a small distance of the order angstrom in the ground state. Ground state में क्या होगा, the electron would not move in circular orbits. अच्छा, तो भाई अगर हम पुरानी चीजें याद करें तो एक न्यूक्लियस होता था बीच में और एक इलेक्ट्रॉन होता था जो कि इसके अराउंड घूमता था, ठीक है, जिसको हम आसानी से बता सकते हैं कि ये सेंट्रल फोर्स लग रहा है अंदर की तरफ, ठीक है, डोमिनेंट ऑब्वियसली इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है जो कि अंदर की तरफ लग रहा है, वही सेंट्रिपेटल फोर्स प्रोवाइड कर रहा है और ये घूम रहा है। लेकिन यहां पर तो दो प्रोटॉन आ गए। अब जब दो प्रोटॉन आ गए तो डेफिनेटली पहले की तरह सिंप्लीफाइड सिस्टम तो नहीं है, जाएगा प्रोटॉन के अराउंड ही। क्यों? क्योंकि अभी भी इसके ऊपर प्रोटॉन्स का फोर्स लग रहा है, ठीक है, तो घूमेगा अभी भी, लेकिन सर्कुलर ऑर्बिट्स में नहीं घूमेगा, क्योंकि वो तो इस केस में होता ना जब बिल्कुल सिंप्लीफाइड होता है, एक बीच में पॉजिटिव, फिर उसके पास इलेक्ट्रॉन, उसके पास कुछ वेलोसिटी, तब वो सर्कल में जाता। लेकिन इस सिचुएशन में वो प्रोटॉन के अराउंड तो घूमेगा बट सर्कुलर ऑर्बिट पे नहीं घूमेगा।
तो ऑप्शन चलिए सेलेक्ट करते हैं। The electron would not move in circular orbits, पहला ही ऑप्शन कह रहा है, सही बात है, ए ऑप्शन सही है। The energy would be 2 raised to the power 4 times that of a hydrogen atom, ये कहने का कोई बेसिस नहीं है। फिर है the electrons orbit would go around the protons, हाँ सही बात है, वो तो जाएगा क्योंकि फोर्स लग रहा है उसको प्रोटॉन्स की तरफ से। सी ऑप्शन भी करेक्ट है। The molecule will soon decay in a proton and a hydrogen atom, क्यों भाई डीके क्यों होगा? तो इसका भी कोई बेसिस नहीं है। तो ऑप्शन क्या हो गया हमारे पास, ऑप्शन ए और ऑप्शन सी। अब हम चलेंगे अगले सवाल की तरफ, क्वेश्चन नंबर 9। तो क्वेश्चन नंबर 9 है, consider aiming a beam of free electrons towards free protons. ठीक है, when they scatter an electron and a proton can not combine to produce a hydrogen atom. अब देखिए हाइड्रोजन एटम में क्या होता है, हाइड्रोजन एटम में एक इलेक्ट्रॉन होता है और प्रोटॉन होता है। तो कह रहा है कि मैं खूब सारे इलेक्ट्रॉन लूं और उसको खूब सारे प्रोटॉन के पास भेज दूं, तो क्या होगा, दोनों के बीच में इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेस लगेंगे। ओके, तो इलेक्ट्रॉन्स प्रोटॉन सब स्कैटर हो जाएंगे। ओके, तो अब यहां पर कह रहा है कि वो दोनों इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन मिलके एक हाइड्रोजन एटम नहीं बनाते क्योंकि उसका कारण ढूंढ रहा है, बिकॉज ऑफ एनर्जी कंजर्वेशन पहला ऑप्शन है। तो पहले यहां पर आप ये समझ लीजिए कि कोई भी हमारे पास एक सिस्टम बनता है, जब दो चीजें मिलकर एक सिस्टम बनाती हैं केमिकली, तो उसमें हमेशा क्या होता है, बाइंडिंग एनर्जी रिलीज होती है। ओके, एक एनर्जी रिलीज होती है जिसको हम बोलते हैं बाइंडिंग एनर्जी। वही बाइंडिंग एनर्जी किसी भी सिस्टम को बाइंड करके रखती है। तो जब इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन पास आ रहे हैं तो एक हाइड्रोजन एटम है, उसको बनने के लिए सिर्फ इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन नहीं चाहिए, एक एनर्जी भी है जो रिलीज होनी चाहिए। तो वो नहीं होने के कारण क्या होता है, हाइड्रोजन एटम नहीं बनता है। तो पहला ऑप्शन जो हमें कह रहा है बिकॉज ऑफ एनर्जी कंजर्वेशन, वो सही है, क्योंकि एनर्जी कैसे रिलीज होगी, जब एनर्जी रिलीज नहीं होगी तो हाइड्रोजन एटम कैसे बनेगा, तो इसीलिए पहला ऑप्शन करेक्ट है। दूसरा ऑप्शन है without simultaneously releasing energy in the form of radiation. कह रहा है कि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन दोनों एक साथ अगर रेडिएशन के थ्रू एनर्जी रिलीज कर देते तो भी हाइड्रोजन एटम बन जाता, लेकिन वो क्यों रिलीज करेंगे, तो वो रेडिएशन के थ्रू साइमल्टेनियसली एक साथ एनर्जी भी एमिट नहीं कर रहे, ओके, सो ये एनर्जी एमिट ना करने के कारण क्या होता है, हाइड्रोजन एटम अगेन हम कह सकते हैं कि नहीं बनता है, क्योंकि किसी भी सिस्टम को बनने के लिए एक एनर्जी रिलीज होना चाहिए, तो एनर्जी नहीं रिलीज होता है इसलिए भी हाइड्रोजन एटम नहीं बनता है, तो ये बी ऑप्शन भी करेक्ट है। सी ऑप्शन क्या कह रहा है, बिकॉज ऑफ मोमेंटम कंजर्वेशन, नहीं, मोमेंटम से इसका कोई रिलेशन नहीं है। Because of angular momentum conservation नहीं, उससे भी कोई रिलेशन नहीं है। तो इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ए और बी। अगला सवाल, अगला सवाल है the Bohr model for the spectra of a hydrogen atom. Okay, देखिए बोर मॉडल पे कितने सारे सवाल हैं, मैंने आपको शुरू में ही बताया था। The Bohr model for the spectra of a hydrogen atom will not be applicable to hydrogen in the molecular form. तो मॉलिक्यूलर फॉर्म हाइड्रोजन का क्या होता है, H2। Okay, आप सबको पता होगा। तो मॉलिक्यूलर फॉर्म में क्या हो रहा है कि दो न्यूक्लियस हो गए, दो इलेक्ट्रॉन हो गए, तो ऑब्वियसली बोर मॉडल वैलिड नहीं होगा। ओके, तो यहां पर हम क्या कह सकते हैं कि सही बात है, ए ऑप्शन करेक्ट है, H2 के लिए वैलिड नहीं है, तो करेक्ट हो गया A option. Will not be applicable for helium atom. Helium atom में क्या होता है, उसमें दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। बोर मॉडल में क्या होता है, बीच में एक न्यूक्लियस और उसके चारों तरफ एक घूमता हुआ इलेक्ट्रॉन, तो इसीलिए हीलियम एटम के लिए वैलिड नहीं है, तो सही बात है, बी ऑप्शन भी करेक्ट हो गया। सी में क्या कह रहा है, is valid only at room temperature, नहीं, टेम्परेचर की तो हम कभी बात ही नहीं करते जब बोर मॉडल की बात करते हैं, क्योंकि टेम्परेचर का कोई रोल नहीं है, तो इसलिए सी ऑप्शन भी नहीं होगा। डी ऑप्शन कह रहा है predicts continuous as well as discrete spectral lines. तो बोर मॉडल हमें पता है कि किस प्रॉब्लम को उसने सबसे पहले सॉल्व किया था, कि जो स्पेक्ट्रल लाइंस है वो डिस्क्रीट स्पेक्ट्रल लाइंस थी। तो बोर ने उनका एक्सप्लेनेशन दिया, उनको प्रिडिक्ट किया कि वो कब आएगा कब नहीं आएगा और कहां कहां आएगा, किन किन वैल्यूज पे आएगा। तो इसीलिए बोर मॉडल सिर्फ डिस्क्रीट स्पेक्ट्रल लाइंस प्रिडिक्ट करता है और उनको एक्सप्लेन करता है, कंटिन्यूअस को नहीं करता है। और इस ऑप्शन में कह रहा है कि कंटिन्यूअस को भी कर रहा है, डिस्क्रीट को भी कर रहा है, तो इसीलिए ये ऑप्शन भी गलत हो गया। तो आंसर क्या हो गया इस क्वेश्चन का, ए ऑप्शन और बी ऑप्शन। अब चलते हैं नेक्स्ट पे, क्वेश्चन नंबर 11। तो क्वेश्चन नंबर 11 में है the Balmer series for the hydrogen atom can be observed. Okay, Balmer series की बात कर रहा है, तो याद होगा आपको कि अगर सभी इलेक्ट्रॉन जब डी एक्साइट हो रहे हैं, किसी भी हायर एक्साइटेड स्टेट से लोअर एक्साइटेड स्टेट पे आ रहे हैं, तो क्या होता था, n इक्वल टू वन, यानी अगर ग्राउंड स्टेट में आ गए तो उसको क्या कहते थे, याद है आपको, लाइमन सीरीज कहते थे। और अगर n इक्वल टू टू पे गिरे तो क्या होंगे, क्या होंगे? बामर सीरीज। तो n इक्वल टू 2 पे जब डी एक्साइट होके गिरेंगे तो उन्हीं को हम बोलते हैं बामर सीरीज। तो अब यहां पर देखिए कि if we measure the frequencies of light emitted when an excited atom falls to the ground state, नहीं, ग्राउंड स्टेट वाले को हम नहीं बोलते बामर सीरीज। तो पहला ऑप्शन गलत हो गया। और क्या कह रहा है, if we measure the frequencies of light emitted due to transitions between excited states and the first excited state, यानी किसी भी एक्साइटेड स्टेट से फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट, हाँ ये वाली बात सही है, तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला ऑप्शन है in any transition in a hydrogen atom, कह रहा है कि कोई भी ट्रांजिशन हो उसको बामर कह देंगे, नहीं गलत बात है, ये भी गलत हो गया। As a sequence of frequencies with the higher frequencies getting closely packed, इस ऑप्शन को थोड़ा ध्यान से समझने की जरूरत है। देखिए क्या कह रहा है ये। अच्छा ये बताइए फ्रीक्वेंसी कब हाई होगी? जब एनर्जी डिफरेंस बहुत हाई होगा। तो एनर्जी डिफरेंस किसी भी एक्साइटेड स्टेट को हम ले लेते हैं, मान लीजिए ये हमारे पास ग्राउंड स्टेट है, n equal to one, n equal to two है, ये थ्री है, ये फोर है, ये फाइव है, ठीक है। तो मान लीजिए कि फिफ्थ एक्साइटेड स्टेट से, ओके, फोर्थ एक्साइटेड स्टेट है ये n इक्वल टू फाइव, तो यहां से लेकर मान लीजिए कि कोई भी इलेक्ट्रॉन ग्राउंड स्टेट पे जंप करता है और जो फोटोन की फ्रीक्वेंसी एमिट करता है वो लेट से एफ वन है। तो फिफ्थ एक्साइट, ये जो n इक्वल टू फाइव है, फोर्थ एक्साइटेड स्टेट है, यहां से जब ग्राउंड स्टेट पर आया है, ओके, तो फोर्थ एक्साइटेड स्टेट से सबसे ज्यादा एनर्जी कब एमिट करेगा? जब वो ग्राउंड स्टेट पर जाएगा, यानी कि फोर्थ एक्साइटेड स्टेट के लिए एफ वन फ्रीक्वेंसी क्या हो गई? हाईएस्ट हो गई, ठीक है, कि ग्राउंड स्टेट पर जाएगा तभी हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी एमिट करेगा, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट हाईएस्ट कहां पर होगा? जब वो n इक्वल टू फाइव से कहां पर आएगा? n इक्वल टू टू पर आएगा, ये नेक्स्ट हाईएस्ट होगा। अब इस ऑप्शन को दोबारा पढ़िए, डी ऑप्शन को। As a sequence of frequencies with the higher frequencies getting closely packed, तो जो हायर फ्रीक्वेंसीज हैं यानी कि F1 है, उसके क्लोज में कौन है? F2 है, ये F2, इसको मैंने F2 कह दिया। तो हायर फ्रीक्वेंसी के क्लोजली पैक्ड जो फ्रीक्वेंसीज हैं वो क्या है, कहां पर, किसके अंडर लाई कर रहे हैं? बामर सीरीज के अंडर लाई कर रहे हैं। तो इसीलिए डी ऑप्शन को भी हम क्या मार्क कर देंगे? करेक्ट। तो इलेवेंथ क्वेश्चन का आंसर हो गया B option and D option. चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। यहां पर कह रहा है कि let E N is equal to minus one by eight epsilon naught square M E raise to the power four divided by N square H square.
Be the energy of the nth level of hydrogen atom, nth level of hydrogen atom की ये एनर्जी है, ठीक है। If all the H atoms are in ground state and radiation of frequency E2 minus E1 by H falls on it, तो कह रहा है कि खूब सारे हाइड्रोजन एटम हैं और मैंने उनको E2 minus E1 by H इतने फ्रीक्वेंसी का रेडिएशन उनके ऊपर डाल दिया, तो कितनी एनर्जी उनको मिलेगी बताइए? उनको कितनी एनर्जी मिलेगी? E2 minus E1 इतनी एनर्जी मिलेगी। अब E2 minus E1 जो एनर्जी है वो क्या करेगी, क्या कर सकती है? तो वो ये कर सकती है कि n equal to 1 यानी ground state, n equal to 2 यानी फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट, यहां से लेकर यहां तक इलेक्ट्रॉन को पहुंचा सकती है। ओके, अगर n equal to 3 पर जाना है फिर तो ज्यादा एनर्जी चाहिए, E2 minus E1 तो यहीं तक पहुंचा सकती है n equal to 2 तक। तो अब चलिए आगे सिचुएशंस देखते हैं ऑप्शन में क्या क्या दे रहा है। It will not be absorbed at all, कह रहा है कि एब्जॉर्ब नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा भाई? अगर ये एनर्जी किसी भी गैप से मैच होता है, ओके, E2 minus E1 किससे मैच होता है? Energy difference between n equal to 1 and n equal to 2, अगर मैच हो रहा है तो एब्जॉर्ब कर सकता है भाई, क्यों नहीं कर सकता? पहला ऑप्शन तो गलत है। Okay, second, some of atoms will move to the first excited state, कह रहा है कुछ एटम्स फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में चले जाएंगे। हाँ बिल्कुल सही बात है, मैंने आपको पहले भी बताया था कि जब खूब सारे एटम हैं, आपको एनर्जी रेडिएशन उस पर डाल रहे हैं, तो जरूरी नहीं है कि सब इक्वली एक्साइट होंगे, रैंडमली सब एक्साइट हो सकते हैं। तो उसी तरीके से कुछ एटम्स फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में आ सकते हैं और जो नहीं एब्जॉर्ब कर पाए वो नहीं आएंगे। तो सारे आए ऐसा जरूरी नहीं है, कुछ एटम्स आ सकते हैं। तो इसीलिए क्या होगा, some atoms will move to first excited state. B option हो गया करेक्ट। सी ऑप्शन क्या कह रहा है, all atoms will be excited to n equal to 2, कह रहा है सभी एक्साइट हो जाएंगे। नहीं, ऐसा कोई जरूरी नहीं है, जो एब्जॉर्ब कर पाएगा पूरा पूरा E2 minus E1 वही जा पाएगा, तो इसीलिए ये ऑप्शन गलत है। लास्ट कह रहा है no atoms will make transition to n equal to 3। सही बात है, क्योंकि n equal to 3 अगर जाना है ग्राउंड स्टेट से तो फिर तो ज्यादा एनर्जी चाहिए, फिर तो हमें एनर्जी जो चाहिए वो E3 minus E1 चाहिए, तो कम एनर्जी है तो 2 तक ही जाएगा। हाँ, तो इसीलिए ये ऑप्शन भी सही है। कह रहा है कि कोई आइटम, कोई एटम नहीं जाएगा, तो सही बात है। तो बी और डी करेक्ट ऑप्शन हो गए क्वेश्चन नंबर 12 के। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 13। यहां पर कह रहा है कि द सिंपल बोर मॉडल, ये देखिए मॉडल की स्पेलिंग गलत है, स्पेलिंग मिस्टेक्स हैं जो कि आप इसमें करेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। आप यहां पर देख सकते हैं कि क्वेश्चन नंबर 10 में मॉलिक्यूलर फॉर्म को फ्रॉम लिखा हुआ है, इसको भी आप करेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहां पर भी ये इसने बोर मॉडल की स्पेलिंग को गलत कर दिया है।
ओके, ये आप करेक्ट कर सकते हैं। कह रहा था simple Bohr model is not applicable to helium 4। देखिए फिर से बोर मॉडल पे क्वेश्चन है, इसका रीजन क्या है? Because helium is an inert gas. क्या ये कारण है? नहीं, बिल्कुल नहीं, ये रीजन नहीं है। और क्या कह रहा है? Helium 4 has neutrons in the nucleus, nucleus के अंदर न्यूट्रॉन रखा है, क्या इसलिए? नहीं, ये भी रीजन नहीं है। Helium has one more electron, yes, Bohr model तो क्या होता है, किसके लिए वैलिड होगा? वो होगा जब एक न्यूक्लियस और एक इलेक्ट्रॉन, अब तक तो आपको बिल्कुल याद हो गया होगा, है ना, तभी वैलिड होगा। तो यहां पर क्या हो रहा है भाई कि वन मोर इलेक्ट्रॉन है हीलियम 4 के पास, इसीलिए वैलिड नहीं होगा, तो सी ऑप्शन हो गया सही। डी ऑप्शन क्या कह रहा है? Electrons are not subject to central forces. तो मैंने आपको बताया है कि जब एक और हमारे पास इलेक्ट्रॉन आ गया तो अब न्यूक्लियस और इन इलेक्ट्रॉन्स के बीच की दूरी बढ़ गई। ओके, तो इसीलिए अब हम क्या कह सकते हैं कि सेंट्रल फोर्सेस भी इलेक्ट्रॉन पे नहीं लग रहे, तो इसीलिए ऑप्शन डी भी हो जाएगा करेक्ट। तो क्वेश्चन नंबर 13 का दो ऑप्शन करेक्ट हो गया, ऑप्शन सी और ऑप्शन डी। तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हम देख रहे थे एग्जाम्पलर के एटम्स चैप्टर से, फिजिक्स क्लास ट्वेल्थ पार्ट 2, इस बुक में ये क्वेश्चंस दिए हुए हैं। तो आज के लिए इतना ही, और आई होप आपको सब कुछ समझ में आया होगा। आपकी प्रिपरेशन के लिए all the best, thank you.